हेलो फ्रेंड्स, आज हम देखने जा रहे हैं spacious one BHK flat जो कि 486 कारपेट का है और ये फ्लैट बिल्कुल ही बेस्ट लोकेशन में सिचुएटेड है। ये पूरा टाउनशिप डेवलपमेंट है। ये टाउनशिप डेवलपमेंट में आपको बता सकते हैं कि ऑलमोस्ट फोर्टी एकर्स का ये टाउनशिप प्रोजेक्ट है। ये इस प्रोजेक्ट में आपको एक चीज़ है कि आपके पास रेडी टू मूव ऑप्शन भी मिल जाते हैं, साथ ही साथ अंडर कंस्ट्रक्शन में भी ऑप्शन मिल जाते हैं। तो आपको अपने हिसाब से चूज़ करना है कि आपको अंडर कंस्ट्रक्शन में जाना है या रेडी टू मूव में जाना है। आइए देखते हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि ये हॉल का साइज़ है। Hall hall 180 square feet 180 square feet का ये हॉल है और hall to floor to ceiling height भी इसमें टेन फीट है, ताकि आप फॉल सीलिंग जब भी करवाएँ तो आपके पास एक एक्स्ट्रा स्पेस रहे। तो आप ये देख पा रहे हैं डाइनिंग स्पेस है। ये डाइनिंग स्पेस में आप चाहे तो डाइनिंग का करें या तो फिर आप पूजा रूम भी कर सकते हैं। और ये देखिए, ये है किचन। ये किचन में जैसे ही हम एंटर करेंगे तो हम, हमें, हमारे पास दोनों ही साइड में पैरेलल प्लेटफॉर्म मिलेगा। पैरेलल प्लेटफॉर्म का एडवांटेज ये हो जाता है कि एक ही टाइम पे दो जगह काम किया जा सकता है और रीच भी उतना ही जल्दी हो सकता है। और ये आप देख सकते हैं जैसे ही कैबिनेट्स वगैरह प्रॉपर बने हुए हैं जिसमें आपको एक्स्ट्रा स्टोरेज स्पेस मिलता है। साथ ही साथ आप देख सकते हैं खिड़की के बाहर के किचन में कितना अच्छा वेंटिलेशन आपको मिल रहा है। इस वेंटिलेशन के कारण आपके किचन के अंदर ना आपको सफोकेशन जैसा फील होगा और एरी एटमॉस्फेयर मेंटेन रहेगा। जैसा अभी आप देख सकते हैं इसमें कैविटी स्पेस बना के दिया गया है। ये पूरा वाइट गुड्स पोजीशन का पार्ट नहीं है। इसके लिए आप अपने डिज़ाइनर के हिसाब से आप डिज़ाइन करवा के आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। सो ये एक जस्ट एग्जांपल दिया गया है कि किससे कैसे आप कर सकते हैं। यहाँ पे आप नीचे भी रखे गए सामान, नीचे भी सामान रख सकते हैं जिससे कि आपको अलग से कुछ स्पेस की ज़रूरत ना पड़े। बहरहाल आपको एक चीज़ और बता देना चाहता हूँ कि इसमें आपको सोसाइटी की तरफ से स्टेशन के लिए बस फैसिलिटी भी है जो कि डेवलपर की तरफ से प्रोवाइड की जा रही है। तो आप अपने चॉइस के हिसाब से कर सकते हैं। ये देखिए वॉशरूम, वॉशरूम में हर एक चीज़ ब्रांडेड फिटिंग्स यूज़ की गई हैं। ये जैगवार्स की फिटिंग है पूरी। एंड आप ये देखिए वेट एरिया है, ये स्टेप डाउन है थोड़ा क्योंकि पानी का फ्लो एक तरफ हो इस वजह से। जैसा कि मैंने कहा था ये जैगवार फिटिंग होगा, आप देख सकते हैं।
एंड ये एक छोटी फैमिली के लिए बहुत ही अच्छा स्पेशियस वन BHK है, क्योंकि आज के टाइम पे मार्केट में आपको ज़्यादा से ज़्यादा तीन सौ, साढ़े तीन सौ या मैक्सिमम चार सौ के कारपेट मिल गए। और इस मार्केट ट्रेंड को तोड़ते हुए बिल्डर ने 486 मतलब ऑलमोस्ट 500 कारपेट का वन BHK बनाया है। सो ये आप समझ सकते हैं कितने स्पेशियस होगा। जैसे हम देख रहे हैं बेडरूम में आपको देखिए कैविटी स्पेस एक अलग से दी गई है, प्लस फुल फ्रेंच विंडो दिया गया है ताकि मैक्सिमम वेंटिलेशन रहे आपके बेडरूम में। एंड स्पेस यूटिलाइजेशन देखिए, किंग साइज बेड देने के बावजूद आपके आपके बेडरूम में काफ़ी अच्छा स्पेस है, मूविंग स्पेस। आप इसके बाद भी आप अपने हिसाब से इंटीरियर करा सकते हैं। ये देखिए, जैसे मैंने कहा था मास्टर बेड में वॉशरूम अटैच है तो वॉशरूम भी उतना ही स्पेशियस है। साथ ही साथ वॉशरूम के पीछे आपका ड्राई एरिया दिया गया है। वॉशरूम के पीछे ड्राई एरिया देने के वजह से आपका बाकी का जो स्पेस होता है वो अलग से यूटिलाइज। यहाँ पे आप देख सकते हैं वॉशरूम वॉशिंग मशीन रखने के बावजूद कितना अच्छा स्पेस मिला है। आपको कोई भी क्वेरी हो या कोई भी डाउट हो आप नीचे दिए गए नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। आपको अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें और हमें इसी तरह सपोर्ट करते रहें ताकि हम हर बार आपके लिए कुछ नए ताज़ा तरीन वीडियोस लेके आते रहें। Thank you.